हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. गाजर की बर्फ़ी और हलवा तो आपने बहुत बार बनाया होगा और खाया होगा, लेकिन आज हम ऐसी रेसिपी शेयर करेंगे जिसमें आपको तीनों का टेस्ट आएगा। बिना मावा बिना चाशनी के ये रेसिपी हम बनाएंगे, जो भी इसे खाएगा बस वाव करता जाएगा। तो चलिए बिना देरी के इस रेसिपी को शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं इस रेसिपी को। तो यहाँ पर मैंने लाल वाली गाजर ली है जो कि सर्दियों में आती है। तो इसे मैंने ऊपर से अच्छे से पील कर लिया है, छील लिया है और अच्छी तरीके से इसे धो लिया है। और अब इसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। इसे हमें पीसना है, एकदम बारीक पेस्ट बनाना है। और ये देखिए गाजर जो है एकदम फ्रेश है, इसमें वाइट वाला पार्ट बिल्कुल भी नहीं है। तो इसी तरह का गाजर हमें चाहिए। तो इसे मैंने काट लिया है। अब इसको डाल देते हैं एक मिक्सी जार में। और यहाँ पर हमने 300 ग्राम गाजर लिया है और इसको ऐड कर लिया है मिक्सी जार में। साथ ही आधा कप इसमें दूध डाल देंगे और इसके बाद इसको ढक्कन लगा के अच्छी तरीके से पीस लेंगे। तो ये देखिए मैंने इसे पीस लिया है, एकदम बारीक पेस्ट बना लिया है। अब इसमें से दो चम्मच हम अलग निकाल के रख लेंगे और इसे हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो ये देखिए इतना मैंने निकाल लिया है। अब इसको साइड में रख लेते हैं और चलते हैं आगे। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है और इसमें सबसे पहले एक चम्मच हम घी डालेंगे। जैसे ही घी मेल्ट हो जाए इसे हम इस तरह से फैला लेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम ऐड कर देंगे गाजर और दूध का पेस्ट। साथ ही साथ आधा कप यहाँ पर दूध और ऐड कर रही हूँ मैं। इन्हें अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है, एक बॉयल आने देना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और इसमें देखिए बॉयल आ गया है। अब हम ऐड करेंगे आधा कप सूजी। ये बारीक वाली सूजी है, इसको ऐड करेंगे और इसे हिलाते जाएंगे। इसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं पड़ना चाहिए। और फ्लेम मैंने यहाँ पर स्लो कर दिया है। तो इसे स्लो गैस आंच पे ही मिक्स करना है और इसे इस तरह से पकाते जाना है। तो सूजी बहुत ही जल्दी ये जो दूध है उसे एब्जॉर्ब कर लेगी और ये फूलना शुरू हो जाएगी। साथ ही साथ हमने फ्लेम को स्लो किया है तो ये पकते भी जाएगी। तो इसे हमें इस तरह से हिलाते हुए एक डो के फॉर्म में लाना है। तो अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सूजी दूध पूरा एब्जॉर्ब कर चुकी है और ये एकदम डो के फॉर्म में आ चुकी है, कढ़ाई छोड़ने लगी है ये। तो अब हम फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसको निकाल लेते हैं एक दूसरे बर्तन। तो ये हमारा बहुत ही सॉफ्ट और स्मूथ डो बनकर तैयार हो गया है। और अब हम इसे निकाल लेते हैं एक बर्तन में और इसको ऊपर से कवर करके छोड़ देंगे थोड़े टाइम के लिए ताकि ये ऊपर से ड्राई ना हो जाए। और दोबारा से मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी है। इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच पानी और इसमें डालेंगे हम दूध। तो दूध यहाँ पर मैं तीन कप ले रही हूँ। ये बॉईल किया हुआ दूध है और अब ये रूम टेम्परेचर पे है। तो यहाँ पर हम तीन कप दूध लेंगे।
मिला लेंगे और जैसे इसमें बॉईल आ जाए, फ्लेम को हम मीडियम टू लो कर देंगे और इसमें ऐड कर लेंगे आधा कप चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद हम ऐड कर देंगे इसमें जो हमने दो चम्मच गाजर का पेस्ट बचाया था उसे ऐड कर लेना है। मिला लेंगे इसे अच्छी तरीके से और इसे हम छोड़ देंगे पाँच से छः मिनट के लिए पकने के लिए। गैस का फ्लेम मैंने लो कर दिया है। यहाँ पर हमारा जो डो था वो भी काफ़ी हद तक ठंडा हो गया है। तो अब हम इसको हाथों में थोड़ा सा तेल लगा के अच्छी तरीके से इसे हम मसल लेंगे और मसल के इसे एक चिकना डो बना लेंगे। तो ये देखिए मैंने बना लिया है।
और
अब इस स्टीम के लिए मैं इस तरह की छन्नी ले रही हूँ। आप चाहे तो स्टीमर भी ले सकते हैं। इस पर हम ग्रीस कर लेंगे थोड़ा सा तेल और इस पे ही हमें बॉल्स जो है बना बना कर रखना है। तो इसे मैंने साइड में रख लिया है और अब इस डो में से थोड़ा सा डो लेंगे और इस तरह से छोटे छोटे बॉल्स बनाएँगे। बॉल्स हमें बहुत ज़्यादा बड़े नहीं बनाना है क्योंकि हम इन्हें स्टीम करेंगे और स्टीम करने के बाद ये थोड़े से फूल जाएँगे और छोटे छोटे ये बहुत ही खूबसूरत भी लगते हैं।
तो ये देखिए इस तरह से हमें बनाना है और ये बहुत ही आसानी से और बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो जाते हैं। तो ये देखिए इतने डो में मैंने इसमें
35 से 40 बॉल्स बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब चलते हैं इन्हें हम स्टीम कर लेते हैं।
यहाँ पर पानी मैंने पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था और अब इस छन्नी को हम इस पे रख देंगे और इसको कवर करके पाँच से छः मिनट के लिए पका लेना है। बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है इसे।
पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और इसे हम ओपन कर लेते हैं और इसको थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। फ्लेम को ऑफ कर देना है और ये देखिए कितने सॉफ्ट तो इन्हें हम रख लेते हैं साइड में।
और फ्लफ़ी है।
और ये देखिए दूध भी हमारा बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुका है। हमने तीन कप दूध डाला था तो ये लगभग अब ढाई कप रह गया है और इतना ही चाहिए हमें, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है वरना बॉल्स जो है दूध एब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगे। तो ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से ये पक चुका है और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़े से बादाम। इस तरह से मैंने इसे कट कर लिया था। साथ ही साथ थोड़ा सा ऐड कर लेंगे पिस्ता। आप अपनी पसंद के दूसरे ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही साथ फ्लेवर के लिए तीन से चार छोटी इलायची को इस तरह से कूट कर मैंने ऐड कर लिया है। इन्हें मिक्स कर लेना है, दो मिनट के लिए और पका लेना है। उसके साथ ही ऐड कर लेंगे हम ये सारे बॉल्स।
तो ये देखिए ऐड कर लिया है, मिक्स कर लेना है। अब इन्हें पकने में टाइम नहीं लगेगा, तो इन्हें हम पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे। तो देखिए सारे बॉल्स ऊपर आ गए हैं और इन्हें पकाते हुए मुझे पूरे पाँच मिनट हो चुके हैं। तो ये देखिए आप देख सकते हैं बॉल्स साइज़ में पहले से बड़े हो गए हैं और ये अब हमारा rasmalai बनकर तैयार है। इसे हम ढककर छोड़ देंगे और थोड़े टाइम के बाद सर्व करेंगे। और आधे घंटे बाद देखिए हमारे सारे बॉल्स ऊपर आ गए हैं और ये हमारी gajar ki mithai तैयार है खाने के लिए। ये इतनी टेस्टी बनती है कि आप इसे एक खाकर हाथ नहीं रोक पाएंगे। इसमें आपको गाजर की रबड़ी, गाजर की मलाई और rasmalai तीनों का स्वाद आएगा। तो ये देखिए कितने स्वादिष्ट और कितने डिलीशियस ये रेसिपी हमारी बनकर तैयार हुई। तो आज की मेरी ये रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करना ना भूलें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।